प्रेंट्स वेल्कम डूम येट्यूब चैनल तो फ्रेंट्स आज में बात करने वाली किया सोने GTX Plus variant के बारे में तो फ्रेंट्स जो किया सोने GTX Plus variant है वो डो स्पेसिफिकेशन डीजल और पैट्रोल अटमेंटिक वेरियंट है तो फ्रेंट्स का जो प्राइज है वो डिवेल हो गया है तो फ्रेंट्स जो GTS Plus Petrol Lecity एं GTX Plus Diesel 80 variant है उसका प्राइज हमें 12.89 लेक एक सून प्राइज देखने को मिलने वाला है तो फ्रेंट्स जो सॉनेट है वो हमें 2 ट्रीम्स अवेलेबल देखने को मिलती है तेक लाइन वर्यांट एंग जीटी लाइन वर्यांट फ्रेंट्स जो GTX Plus variant है वो हमें GTLine Trim में देखने को मिलता है तो फ्रेंट्स अगर मैं बात करूं इसके इंटिरियर के बारे में तो फ्रेंट्स इसके अंदर हमें 10.25 इंच ट्रस्क्रें इंपरमेट सिस्टम देखने को मिलता है जो कि हमें Android Auto and Upper CarPlay Connectivity के साथ और UVO Connect Features के साथ देखने को मिलता है और इसके इंटिरियर में हमें ventilated front seats, wireless charging with cooling function, air purifier with display, automatic climate control with rear aircon vents, 7 speaker Bose audio system, ambient lighting, cruise control and digital speedometer देखने को मिलता है और इसके GTLine Trim में हमें 3 driving modes देखने को मिलता है, normal mode, eco mode and sport mode देखने को मिलता है तो अब में बात करने वाली इस GTX Variant के engine के बारे में तो फ्रेंट्स GTX Variant के petrol engine के बारे में बात करूँ तो फ्रेंट्स के अंदर हमें 1.0 liter turbo petrol engine देखने को मिलता है जो कि हमें 180 PHP के power output के साथ और 172 NM के talk के साथ देखने को मिलता है और फ्रेंट्स ये engine हमें 7 speed dual flash transmission के साथ देखने को मिलता है और फ्रेंट्स ये engine हमें 6 speed IMT transmission के साथ भी देखने को मिलता है तो फ्रेंट्स अगर में बात करूँ diesel engine के बारे में तो फ्रेंट्स के अंदर हमें 1.5 liter diesel engine देखने को मिलता है सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूले ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पाइस जल से जल्द आए और से इंट्वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें शेर करें और कमेंट करें